इस वीडियो में 36 इंच की कटोरी पेपर कटिंग किस तरह से करते हैं वो आज मैं आपके बताऊंगी सबसे पहले उसके लिए नाप समझ लेते हैं लैंथ होगी 14 इंचेस की चैस्ट होगा हमारे हाँ पे 36 इंचेस का वराउन हमारा 30 इंचेस का रहेगा शोल्डर 15 इंच का लेंगे नेक फ्रंट का है रिकस इंच बैक का नेक 10 इंच स्लीव की लैंथ हमारे रहेगी 6 इंच और राउन रा 13 इंच तो इतने नाप हमें यहाँ पे लगेंगे अब हम एक टेपर लेंगे वह हमने डबल में फोल कर लिया है इस तरीके से तो एक साइट से वह पूरा बन है और एक साइट से इस तरीके से खुला हुआ है अब हम क्या करेंगे यहाँ पे हम लेंग का निशान लगाएंगे तो हम फ्रंट की लेंग में यहाँ पे हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा एड करते हैं तो देखिए यहाँ पे हमारा लैंट है 14 इंच का तो देखिए 14 इंच में हम 1.5 इंच एड करेंगे तो वह साड़े 15 इंच पर जाएगा तो इस तरीके से दो निशान हम लगा देंगे यहाँ पे तो देखिए मैंने दोनों निशानों को यहाँ पे लगा दिया है अब हम इस तरीके से लाइन को सिधा बना दिया है अब हम शोल्डर का निशान लगाएंगे तो शोल्डर हमारा यहाँ पे है 11 इंच का तो उसको हाफ हमें यहाँ पे लगाना होता है अगर गला कम हो जाएगा तो शोल्डन थोड़ा बढ़ जाएगा अब हम आरमोल का निषान लगाएंगे 6 इंच पे इस तरीके से और उपर के साइट में हमने 5 इंच लिया था तो इस साइट में भी हमें 5 इंच लेना है अब हम लाइन को कीज देंगे इस तरीके से हम बॉक्स की तरह यहाँ पर निशान लगानेंगे अब हम थीसरा निशान लगाएंगे चैस्ट का तो देखी हमारी चैस्ट है 36 इंच की तो उसको आपको 4 से डिवाइड करना होगा तो यहाँ पर आ जाएगा वो 9 इंचिस का और अब यहाँ से आपको 2 या 1,5 इंच की आप मार्जिन दे सकते हो मैंने यहाँ पर 1,5 इंच ही मार्जिन रखी हुई है अब हम वेस्ट का निशान लगाएंगे तो यहाँ पर वेस्ट है 30 इंचिस का तो 30 को आपको 4 से डिवाइड करना होगा वो आ जाएगा यहाँ पर 7,5 इंच का अब एक इच हम यहाँ पर टक्स के लिए लेंगे एक्स्ट्रा और वहाँ से जितनी आपने उपर की साइड में मार्जिन ली हुए है उतनी ही मार्जिन आपको निची की साइड में भी लेनी है और दोनों लाइन को इस तरीके से लगा देंगे सीडे में तो हम अगला निचान लगाएंगे आर्म होल का तो जो आर्म होल की कार्ट हमारी बैक वाली गिरेगी वो 1,5 इंच पर गिरेगी इस तरीके से और वहाँ से अंदर की साइड में पाव इंच की हमारी फ्रेंट की काड़ गिरेगी आर्म होल वाली तो इस तरीके से मैंने दोनों निशानों को लगा लिया है अब हम आर्म होल का शेप दे देंगे तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों आर्म होल का अच्छे तरके से शेव दे दिया है अब अगला निशान हम बैल का लगाएंगे तो सबसे पहले हम एक साइड से लेंगे यहाँ पे साड़े तीन इंच तो जो बन साइड है यहाँ से मैंने एक निशान लगाया साड़े तीन इंच और एक निशान लगाया हमने धाएंच का और जो दुसरी साइड है यहाँ पे फिटिंग वाली वहाँ से हम धाएंच पे ही निशान लगाएंगे और जो धायम च्वाले जो निशान हैं उसकी इस तरके से लाइन सिधी बना देंगे अब जहाँ तक फिटिंग है उस तरके से टेप को रखेंगे और वहां से अब हम सेंटर का निशान इस तरके से लगा देंगे और जो साइडे 3 इंच का हमारा मारकिंग था यहाँ पे वहाँ से सेंटर की साइड में इस तरीके से बैल का शेप दे देंगे तो यह हमारी बैल का निशान लग चुका है अब हम गले का निशान लगाएंगे तो सबसे पहले हम गले की चोड़ाई लगाएंगे और अब 6 इंच पर हमने फ्रैंक का निशान लगाना है गले की नीचे के आपी नीचे के साइड में थोड़ा सा गया चोड़ा कर सकते हैं पूने 3 या 3 इंच पर निशान लगा के इसी तरीके का बॉक्स बनाके अब हम कली का राउंड शेप दे देंगे इस तरीके से अब हम यहाँ पे कटोरी का round निकालेंगे तो सबसे पहले chest इतनी होती है उसको 6 से divide करके कटोरी round निकाला जाता है chest हमारी यहाँ पे 36 inches उसको 6 से divide किया मैंने यहाँ पे मैं लिखके बढ़ेती हो आपको इस तरीके से 36 divided by 6 is equal to 6 तो हमारा कटोरी का जो round निकल के आएगा यहाँ पे वो 6 inch का आएगा इसके से अब हम गले की side से निशान लगाएंगे तो यहाँ पे 5 inch पे निशान लगाएंगे हम आप चाहे तो उपर की side में 1 inch भी लगा सकते हो अब हम आन्होल की side में सबी 2 inch पे इस कोरके से निशान लखा देगे यहाँ से सबी 2 inch पे मैंने निशान लगा दिया औरो 3 points को आपको कटोरी का a shape दे दे Mundows 3 points को मिलाते हôm आपको कटोरी का a shape दे देना है अब एक बात देख लेते हैं कितने नाभ हमने कहां पे डाली हुए है तो लेंट में हमने फ्रेंट की साइड में लिया शोल्डर यहाँ पर 11 इंच का था साड़े पाच इंच लिया आर्म हॉल मेंने यहाँ पर 6 इंच का लिया हुआ है चेस्ट हमारे 6 इंच थी उसमें मैंने 4 डिवाइड किया और जितना भी आया उसमें मैंने 1.5 इंच की यहां पर मार्जिन दे दी नेची की साइड में भी हमारे वेस्ट 13 इंची ती उसका फोर्ग निकाले एक इंच एक्स्टा लिया टक्स के दिये और 1.5 इंच की मार्जिन अब उसके बाद में गले से हमने 5 इंच कोटोरी की साइड में यहां पर डाउन किया हुआ है आरम होल की साइड में मैंने यहां पर अंदर की साइड में सवा 2 इंच का निशान लगाया था और कोटोरी का राउन मैंने यहां पर 6 इंच लगाया था इस फार्मूले से अब हम इस सब डाप्टिंग का यहाँ पर कटिंग करेंगे पीछे वाला हम यहाँ पर आर्मोल कट कर लेंगे आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा नीची की साइड में भी इस तरह से कर सकते हैं तो दोनों पल्लों में नहीं हाँ पर पीछे वाला जो आर्मोल था वो cut कर लिया हुआ है अब हम इसे खोलेंगे और बीच से यहां से cut करेंगे अब देखिए दो पार्ट बन चुके हैं अब हम पहले बैक का पार्ट का देख लेते हैं तो सबसे पहले हमारी जो लैंड थी यहां पे वो 14 इंचिस थी तो हमें बैक में यहां पे एक इंच ही एड करना होता है तो जो हमने आदा इंच एक्स्टा लिया हुआ है उसे हमें माइनस कर देना है मतलब 15 इंच पे मैंने निशान लगाया यहां पे और इस तरीके से लाइन बना दी उसके बाद में धा इंच मेंने गले की चोड़ाई ली हुई है गले की लंबाई यहां पे है 10 इंच की बैक की साइड में 10 इंच पे एक निशान लगा दिया उपर की साइड में था इंच लिये थे तो निचे की साइड में हमने तीन इंच लिये है मतलब थोड़ा से चोड़ा गला हम यहां पे लगाएंगे और इस तरीके से box बना रेंगे और आप चाहे वो shape यहाँ पर दे सकते हैं मैंने यहाँ पर round shape ही रखा हुआ है और इस तरीके से हमने गले का shape दे दिया अब सबसे पहले हम जो हमने निची की side में line बनाए थी उसे हम cut करेंगे अब हम tux का निशान लगाएंगे tux की चोड़ाई जो back में जो tux गिरता है उसकी चोड़ाई हम यहाँ पर 4.5 इंच रखेंगे और लंबाई भी यहाँ पर 4.5 इंची की रखेंगे और इस line को सिधा बना देंगे अब देखें नीचे की side में हमने एक इंच एक सा लिया हुआ था कमर की side में तो वो एक इंच को आपको यहाँ पर address करना होगा तो आधा आधा इंच जो line है वहाँ से दोनों side से आधा आधा इंच लेके यहाँ पर हमने tux बना देना है तो देखें यहाँ पर tux का निशान लग चुका है और यह back part हो गया हमारा ready हम यहाँ पर लिख लेते हैं यह हमारा back part है अब हम गले की cutting करेंगे आप चाहें तो कपड़े के भी direct cutting कर सकते हैं गले की तो देखें यह जो है हमारा back part वो ready हो चुका है अब हम front part देखेंगे तो यह हमने cut कर लिया था सबसे पहले हम front का जो armhole था उसे cut करेंगे armhole cut हो चुका है अब हम गले को cut करेंगे bell को अलग करेंगे हम यहाँ से अब कटोरी का जो हमने निशान लगाया था उसे भी हमने cut कर लेना है तो देखें यहाँ पर यह तीनो पार्स यहाँ पर बनके ready है मगर यह जो cut करेंगे यहाँ से निकली हुई है इसको हमें बढ़ाना होता है तो वो किस तरीके से बढ़ेगी मैं आपको बता दी हूँ एक paper लेना है और इस paper पर यह जो हमने cut कर लेना है उसको रख लेना है आपको यहाँ से तीनों side से यहाँ पर जगा छोड़के इसकी drafting करनी है जिस तरीके की यह निकली है उसी तरीके से आपको निशान लगा देनी है अब देखें यह कतोरी हमारी किसी काम की नहीं है अब हम इस पर बढ़ाएंगे तो देखें यहाँ से हमें 1.5 inch दोनों side से इस तरीके से निशान लगाना है 1.5 inch बढ़ा के लिनी है दोनों side से आपको इस तरीके से यहाँ पर नापना है 1.5 inch यहाँ पर भी 1.5 inch का निशान लगा देना है और इस तरीके से line को खीच देना है तो हमने लाइन बना ली यहाँ पर उसके बाद में आप जितनी भी मार्जिन यहाँ से लेते हो गले की साइट से उतनी ही आपको लेनी है और इस तरीके से कटोरी का शेप जहाँ पर हमने 1.5 इंच बढ़ा के लिया हुआ है उसको हमने इस तरीके से मिला देना है तो देखिए मैंने यह इस तरीके से डॉट बना दिया है अब इसको लाइन को अच्छे से डार्क बना लेंगे तो यह हमारी बड़ी हुई कटोरी इस तरीके से बनेगी अब इस साइड से भी आप चाहे तो थोड़ा सा मार्जिन लेके इस तरीके से बना सकते है और गले को भ जितना भी आएगा उसका सेंटर निकालके एक निशान लगा देना है इस तरीके से अब देखिए सेंटर की साइड से नीचे की साइड में आपको देर इंच एकसा लेना होता है इस तरीके से और जो तीनों पॉइंट से आपको इसको इस तरीके से मिला देने है अब देखिए यहां पर देर इंच ही लगाया हुआ है तो इस तरीके से वो लाइन बन जाएगी अब आपको यहां पर टक्स का निशान लगाना है तो जो सेंटर का निशान है वो मैंने वहां से देर इंच इस साइड में और देर इंच इस साइड में इस तरीके से टक्स का निशान लगाया और इन लाइन को इस तरीके से हाँ पर जोड देना है तो ये हमारी जो बड़ी हुई कटोरी है बनके लेडी हो गई है अब हमें इस कटोरी को कट करेंगे चेसे कटोरी कट पर रखेंगे और इसकी कटिंह करेंगे और माजिन हम दे देंगे तो ये हमेंगे इससे कहते होलो आप सक्निय करेंगे अब हम यहाँ पे sleeves की cutting करेंगे सबसे पहले अब उसकी बाद में हमने sleeves का length लगाना है तो length हमारा 6 inch का है और round 13 inch का है तो देखिए अस्तरवाली जो हमारी sleeve होगी तो 1 inch add होगा अगर without अस्तरवाली होगी तो 1,5 inch या 2 inch add होगा तो यहाँ पे मैंने अस्तरवाली sleeve cut करनी है तो 6 inch में हमने यहाँ पे 1 inch ही मिलाना है तो वो 7 inch आ रहा है तो देखिए मेरा बराबर से यहाँ पे 7 inch आ रहा है अब हम इसकी चोटा लेंगे तो सबसे पहले जितना भी armhole होता है वहाँ पे हम 1 inch लगाएंगे और वहाँ से आपको 1,5 inch या 3 inch extra लेना है तो मैंने यहाँ पे 3 inch extra लिया हुआ है यह total में मेरा 9 inch बन गया तो देखिए यहाँ पे मैंने 3 inch extra ले लिया अब sleeves को डरेंगे तो देखिए यहाँ पे medium size की sleeves है इसलिए मैंने 3 inch किया ज्यादा बड़ी रहेगी तो आप 3,5 inch तक भी यहाँ पे down कर सकते है और ज्यादा छोटी रहेगी तो आप यहाँ पे 9 inch तक भी down कर सकते है तो यह depend करता है कि आपके sleeves की length कितनी होती है इस तरीके से मैंने line बना दिया अब जो यहाँ पे ने 3 inch डाउन किया हुआ है वहाँ से हमने जितनी margin ली थी उसको हमने सिधा बना दिया 1,5 inch पे मेंने 2 inch मार्जिनली हुई थे और इस तरीके से अब हम sleeves के जो shape होते है वो इस तरीके से दे दे देएंगे यह back वाला shape था और यह front वाला shape है इस तरीके से दोनों शेप मैंने आपर दे दिये है अब देखें आप चाहें तो यहाँ पर इस तरीके से अंदर की साइड में भी आधा इंच डाल सकते हैं पर मैं किस तरीके से राउंड का नाप निकालती हूasten हो हो आपे मारजिन दें कि अगम अगर यहां पे आदा हैं तो वह बरावर से ही में सब्सक्राइब करavasnt अगर मेरी चाइल को कि बना ब्रपासा क्रिडीन पर तो बिलेस अर प्रदानी नहीं डीयुकान देन ऑने शान्वाया थो शारु कांथ आपके पास आएगी और इसी तरीके से मैंने बैक का जो शेफ था उसको कट कर लिया है अब हम फ्रेंड का भी शेफ इस तरीके से कट करेंगे तो यह हमारी यहां पर स्लीव की जो कटिन है वो रेली है अब देखिए कटोरी की पैटन में कितने पार्ट होते हैं मैं आपको बत तकती है वो है तो यह हमारी 36 सिंज की कटोरी पेपर कटिंग बनके रेली हुई है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेल कमना ना भूलेगा